नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ तंदूरी रोटी और पनीर मसाला। इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए देर नहीं करते, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम तंदूरी रोटी बनाएंगे, तो उसके लिए हम आटा गूंदेंगे। तो एक बड़े बर्तन में मैं डाल रही हूँ दो कप मैदा, ये ग्राम में 200 ग्राम है। एक चौथाई चम्मच नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं। एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, आधी चम्मच मैं पीसी हुई चीनी डाल रही हूँ और दो चम्मच मैं तेल डाल रही हूँ। अब इसके अंदर मैं डालूँगी आधा कप दही। आप मार्केट का भी ले सकते हो और घर का भी, मैंने यहाँ पर घर का लिया है। अच्छे से मैदे के अंदर मिला लेना है इसे। मिलाने के बाद मैंने यहाँ पर आधा कप पानी लिया है, थोड़ा-थोड़ा कर कर डालेंगे और ये इसे गूंदेंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि एक ही साथ आप ना डालें, थोड़ा-थोड़ा कर कर डालें। और देखिए इस तरह से ये नरम आटा आपको गूंदना है। अब हल्का सा तेल लगा लेंगे और इसे चिकना कर लेंगे थोड़ा सा। तो यहाँ पर मैंने इसे चिकना कर लिया है। अब इसे ढककर एक घंटे के लिए रख देंगे। तो जब तक इसे रेस्ट मिल रहा है, हम बना लेते हैं पनीर मसाला, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो उसके लिए कढ़ाई में डालना है दो बड़े चम्मच तेल। इसके अंदर मैं डालूँगी दो कटे हुए प्याज, आठ से दस मैं लहसुन डाल रही हूँ, तीन कटी हुई हरी मिर्ची, सात से आठ काजू डाल रही हूँ। इसी के साथ दो कटे हुए टमाटर डाल रही हूँ और इसे लगातार चलाते हुए हम पाँच मिनट तक इसी तरह से तेज़ आंच पर पकाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो चुके हैं। ये सब्जियाँ देखिए इस तरह से हो चुकी है। तो अब इसे हम मिक्सर जार में डाल देंगे और इसे हमें तुरंत ही नहीं पीसना है क्योंकि ये काफ़ी गर्म है। अच्छे से इसे ठंडा कर ले, उसके बाद इसे ढककर पीस लें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ठंडा हो चुका था, मैंने इसे इस तरह से ढककर पीस लिया है। अब उसी कढ़ाई में जो तेल है उसमें मैं डालूंगी आधी चम्मच जीरा, इसी के साथ दो से तीन लौंग डाल रही हूँ। फिर मैं यहाँ पर डाल रही हूँ चार से पाँच साबुत काली मिर्ची और हल्का सा इसे मिला लेंगे। उसके बाद ये जो हमने पीस के तैयार किया था ये डाल देना है। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है। अच्छे से इसे मिलाना है एक बार। मिलाने के बाद इसके अंदर मैं डालूंगी आधी चम्मच नमक, आप अपने स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच धनिया पाउडर। अच्छे से इसे हमें मिलाना है इस तरह से। तो यहाँ पर मैंने इसे मिला लिया है। अब एक चम्मच मैं इसके अंदर डाल रही हूँ बटर और दो मिनट तक इसे पकाएंगे। तो यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं और देखिए कुछ इस तरह से हो चुका है। बटर से बहुत ही बढ़िया सा स्वाद आता है। आधी चम्मच कसूरी मेथी को इस तरह से मसल कर डालेंगे, फिर से एक बार मिला लेंगे।
और मिलाने के बाद इसके अंदर मैं डालूँगी एक कप पानी। अच्छे से फिर से मिलाना है। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है 150 ग्राम पनीर, जिसे मैंने देखिए इस तरह से लंबा काटा है। आप चाहे तो कैसे भी इसके टुकड़े कर सकते हैं किसी भी शेप में। अच्छे से इसको मिला लेना है। मिलाने के बाद इसके अंदर मैं डालूँगी आधी चम्मच गरम मसाला और इसे ढककर धीमी आंच पर हम पाँच मिनट तक पकाएँगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो चुके हैं। ढक्कन को हम हटा लेते हैं। बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है और हमारी जो सब्ज़ी है ये पनीर मसाला बनकर तैयार है। थोड़ा सा धनिया के पत्ते डाल दीजिए और एक बार फिर से मिला लीजिए। घर पर बच्चों से लेकर बड़ों तक को ये पसंद आएँगे, इतनी ये बढ़िया है। तो अब हम गैस को बंद कर लेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक घंटा हो चुका है आटे को रखते हुए। तो इसे भी एक बार फिर से मसल लेंगे। तो यहाँ पर हल्का सा तेल लगाकर मैं इसे फिर से इस तरह से मसल लूँगी। देखिए इस तरह से ये लचीला आटा होना चाहिए। अब इसमें से लोई निकालेंगे और दोनों हाथों के बीच में इसे अच्छे से मसलेंगे। देखिए इस तरह से अब हम गैस को ऑन करेंगे, इसके ऊपर तवा रखेंगे और आप जब भी तंदूरी रोटी बनाएं तो तवा इस तरह से हैंडल वाला ले ताकि हम गैस पर इसे पकाएंगे तो आप आसानी से पकड़ सके। पर अगर आपके पास ऐसा नहीं है तो आप नॉर्मल तवा ले लीजिए और इसे पकड़ की मदद से भी उल्टा कर सकते हैं। अब हम चकले पर थोड़ा सा मैदा छिड़क लेंगे, लोई को रखेंगे इस तरह से और इसे हम बेलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो मैदा है बिल्कुल भी सिकुड़ नहीं रहा है, बेलते जा रहे हैं उस शेप में ये आता जा रहा है। इसे रेस्ट अच्छा मिला है। तो आप भी इस बात का ध्यान रखें कि एक घंटा इसे ज़रूर रखें ढककर। देखिए इस तरह से मैंने बेल कर तैयार किया, ना ही ज़्यादा मोटा है ना ही ज़्यादा पतला है। अब इसके ऊपर वाले हिस्से पर हम अच्छे से पानी लगा लेंगे। ध्यान रखिए अच्छे से पानी लगाना है और ये जो पानी वाला हिस्सा है वो अब हम तवे पर लगा लेंगे। तो यहाँ पर तवा अच्छा गर्म हो चुका था, इस तरह से लगा लेना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जैसे जैसे ही पकता जाएगा इसमें ये बबल्स आते जाएंगे। तो अब तवे को उठा लेना है, उल्टा करते हुए ये तवे को इस तरह से गोल गोल घुमाना है ताकि ये जो गैस की हीट है वो इस तरह से लगे और ये देखिए अच्छे से पक रहा है। तो यहाँ पर ये मेरा अच्छे से पक चुका है, कोई साइड से भी कच्चा नहीं है। मैं आपको नीचे से भी दिखा देती हूँ। देखिए कितना बढ़िया हमारी तंदूरी रोटी तैयार हुई है। अब इसे चकले पर ले लेंगे। ऊपर से आप तेल भी लगा सकते हैं, बटर भी, पर तंदूरी रोटी पर बटर काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। बटर लगा लिया है, इसे बीच से इस तरह से काट लेंगे। तो लीजिए तैयार है एकदम मज़ेदार वाली ये तंदूरी रोटी जो खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है। इसी तरह से दूसरा भी बना लेना है, बबल्स आ जाए इस तरह से तवे को उल्टा करते हुए अच्छे से इसे सेक ले। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने ये सारी तंदूरी रोटी तैयार कर ली और इसी के साथ ये पनीर मसाला। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.